Hello everyone, this is Bushra Khan, welcome to SAMAA podcast. जब हम बात करते हैं सेनेटर दिलावर खान की, तो उनकी इलेक्शन मुलतवी करवाने की करारदाद सेनेट में कसरत राय की जानिब से मंजूर कर ली गई है। इसके अलावा जब हम बात करते हैं शेख रशीद, एजाजुल हक, राजा बशारत, फिरदौस शमीम नकवी की, तो इनको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी गई है। इसके अलावा जब हम बात करते हैं PPP की, Pakistan पीपल्स पार्टी की, तो उनके जो चेयरमैन Bilawal Bhutto Zardari हैं, उन्होंने मुस्लिम लीग नून पर तनकीद करते हुए कहा है कि ये जो रायविंड वाले लोग हैं ना, जब इनको दिल का दौरा पड़ता है या इनके प्लेटलेट्स थोड़े से कम हो जाते हैं तो जल्दी से ना सामान पैक करके लंदन की जानिब भागते हैं, लंदन की जानिब रुख कर लेते हैं। अरे भाई, हमने जब इन्हें मशवरा दिया था कि कराची में दिल का अस्पताल है तो वहाँ क्यों नहीं गए? लेकिन अब जब मैं इक़्तिदार में आऊँगा तो मैं कोशिश करूँगा कि एक जदीद तरीन अस्पताल लाहौर रायविंड में बनवाऊँ, ताकि ये जो शरीफ ख़ानदान है इन्हें घर से दूर जाने का मौका ना मिले और घर से दूरी जो ये बर्दाश्त नहीं कर सकते वो भी ना हो, और यहीं पे रह के ना इलाज करवाएं। तो अब देखते हैं क्या होता है। इसे सही खुले रिमार्क्स हैं इनके। और जब हम बात करते हैं PTI की, तो PTI के जो चेयरमैन गौहर अली हैं, इन्होंने हाल ही में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। लेकिन उसके बरक्स शेर अफजल मरवत जो सीनियर रहनुमा है PTI के, उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। अब बात यह है कि गौहर अली ने शेर अफजल मरवत को मना भी किया कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस मत करें, लेकिन दोनों ने इख्तलाफात में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली। अब जब मैं बात करती हूँ शेर अफजल मरवत की, तो वो अपना बयान देते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कि मैं जो भी बात कर रहा हूँ वो PTI की पॉलिसी के मुताबिक है और उनकी Imran Khan जो हम बानी है PTI के, उनकी हिदायत के मुताबिक बात कर रहा हूँ कि हमें चीफ जस्टिस पर कोई एतमाद नहीं, हम उनका एहतराम करते हैं पर उनसे डरते नहीं। फिर लेकिन गौहर अली ने उनकी एक काउंटर अटैक किया है और एक स्टेटमेंट पास की है कि ये जो भी बात करें शेर अफजल मरवत, हम इससे इत्तेफाक नहीं करते और ये कोई PTI की पॉलिसी नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है कि हम चीफ जस्टिस का एहतराम करते हैं, उनसे डरते नहीं या हमें उन पर एतमाद नहीं, और ना ही कभी Imran Khan ने ये बात की है या ये स्टेटमेंट कभी पास की है कि हम चीफ जस्टिस से आ, क्या कहते हैं, चीफ जस्टिस से हम उन पर हमें एतमाद नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बल्कि हम तो ये भी आगे से आ, कहना चाहेंगे कि अगर हम लोग आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़कर जीतेंगे तो सिस्टम की ही हार है, हार सिस्टम की ही होगी। इसके अलावा जब मैं बात करती हूँ रिसेंटली चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के रिमार्क्स की, तो उन्होंने कहा है कि ताहयात ना अहली इस्लाम के ख़िलाफ़ है, इस्लाम इसके ख़िलाफ़ है। अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 62(1)(f) के तहत इंसान को बुरा कहा जा सकता है, लेकिन खुदा ने तौबा के रास्ते बंद नहीं किए और इस्लाम इसके ख़िलाफ़ है। आमरू ने सादिक और अमीन की शर्त अपने लिए क्यों नहीं डाली?
चीफ जस्टिस की सरबराही में सात रुकनी लार्ज बेंच ने आर्टिकल 62 1 एफ के तहत ताहयात नाअहली की मुद्दत के अदालती फैसले और इलेक्शन एक्ट के इलेक्शन एक्ट के तजाद में और उसके मुतल्लिक केस की समाअत की है। इन सब बातों के बारे में हम जानेंगे कि ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, किस तरह हुआ, किस तरह नहीं हुआ और क्या हो सकता था, क्या मार्जिन थे, क्या assumptions हैं। And we will obviously try our best to talk over the basis of facts and figure. And today we have our senior journalist and columnist Mister Mohammad Nasir Iqbal with us at SAMAA podcast. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप?
वालेकुम सलाम। जी अल्लाह का शुक्र, आप खैरियत से हैं?
अल्लाह का शुक्र, थैंक यू सर। मुझे सबसे पहले ये बताएं, I I think this is one of the most burning issue and burning topic today when we talk about Dilawar Khan, senator Dilawar Khan, कि उनकी पेश की गई इलेक्शन मुलतवी करवाने की करारदाद सेनेट की जानिब सेनेट की जानिब से कसरत राय ने मंजूर कर ली है। इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये क़यास आराइयाँ तो शुरू दिन से थी कि शायद जो इलेक्शन है अपने वक्त पर नहीं होंगे, तो ये इस किस्म का जो है करारदाद आप उसको सरप्राइज़ नहीं कह सकते और ये मुतवक्को था कि कुछ भी हो सकता है।
जी बिल्कुल। हम्म
बहरकैफ अभी रियासत ने इस पर कोई अपनी पॉलिसी वाज़ेह नहीं की, इलेक्शन कमीशन इस पर ख़ामोश है।
जी।
ये बहुत जल्द ये चीज़ें भी सामने आ जाएंगी कि इस करारदाद के बाद इलेक्शन कमीशन का क्या स्टांस है और रियासत कहाँ खड़ी है। बहरकैफ इलेक्शन डे फर्स्ट थे, ये वाला इलेक्शन मुबहम था।
हम्म
मैं अर्ज़ करूँ कि हमारी जो रियासत और सियासत है वो धुंध की ज़द में है, धुंध छाई हुई है रियासत पर भी और सियासत पर भी, और मंजरनामा वाज़ेह नहीं है।
बिल्कुल ठीक।
आने वाले दिनों में और भी इस तरह के आपको सरप्राइज़ मिल सकते हैं। बहरकैफ दूसरी तरफ जिस तरह आपने फरमाया कि बहुत सारे <clears throat> ऐसी सियासी शख्सियात जिनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए थे, वो दोबारा उनको इजाज़त मिल गई है बाज़ाब्ता तौर पर। और बात यह है कि ये निज़ाम, ये रियासत जिस तर्ज़ हुकूमत के साथ आगे बढ़ रही है वो पार्लिमानी जमहूरियत है। और मैं ज़ाती तौर पर अगर भले नहीं भी पसंद करता पार्लिमानी जमहूरियत को, लेकिन बहरकैफ आपने रियासत को किसी न किसी निज़ाम के तहत चलाना है। तो जब आप डिलेइंग टैक्टिक्स इसमें आ जाते हैं, इल्तवा आ जाता है, एक प्रोसेस निज़ाम रुक जाता है, मतलब आप पानी का बहाव, पानी बहता रहे तो पीने के काबिल रहता है, अगर पानी को रोक दिया जाए तो पानी से ताफ़ुन और बीमारियां पैदा हो जाती हैं।
हम्म सही पॉइंट।
तो निज़ाम को चलने दिया जाए।
और अवाम, मैं नहीं समझता कि 25 करोड़ जो अवाम है इस मुल्क की, वो कोई इज्तिमाई तौर पर गलत फ़ैसला करेंगे। आप लेवल जो है प्लेइंग फील्ड सबको दें और जिसके पास बेहतर प्रोग्राम होगा, अवाम जिसको पसंद करेंगे उसको मुंतखब करेंगे और कौमी ज़मीर का फ़ैसला बहर सूरत वो तस्लीम होना चाहिए।
हम्म।
अगर हम इस तरह के एडवेंचर करेंगे, माजी में भी एडवेंचर हुए और ये लाडले उनको लाना, उतारना, निकालना, ये दो तजुर्बात हैं। मैं समझता हूँ कि रियासत को मज़ीद तख्ता मश्क ना बनाया जाए और इस प्रोसेस को आगे बढ़ने दिया जाए। अपने वक्त पर इलेक्शन हो, जो जमात मैंडेट लेकर आए, फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो और ये जो इबहाम हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं सियासी जमातों के, इनको एड्रेस किया जाए, इनको दूर किया जाए ताकि इलेक्शन की जो साख है वो सवालिया निशान ना बने। मैं एक बड़ी अहम आपको बात अर्ज़ करूं कि जिसका आपने नाम लिया सेनेटर दिलावर चौधरी, दिलावर ख़ान गालिबन, ये बड़ा होशरुबा इंकशाफ है कि ये आए थे आज़ाद हैसियत में गालिबन, लेकिन ये PMLN के वोटों से सेनेट में आए हैं और इनकी हमदर्दियाँ, इनकी वफ़ादारियाँ PMLN के साथ हैं।
जी जी।
तो ये बहुत बड़ा एक आ, मैं समझता हूँ ड्रॉबैक है।
ये एक ड्रॉबैक है। बिल्कुल।
चूँकि <clears throat> आप लाहौर के अंदर देख लें, आपको पूरे Pakistan में PMLN की इंतखाबी मुहिम नज़र नहीं आ रही। सो जितने भी सर्वे हो रहे हैं, जितनी भी कहना चाहिए जो सियासी पंडित हैं वो अपनी अपनी दे रहे हैं प्रेडिक्शन, तो उस हवाले से मुस्लिम लीग नून बहुत ज़्यादा डिफेंसिव पोजीशन पर है।
जी।
वो अंदर से सहमे हुए हैं, डरे हुए हैं और वो इलेक्शन नहीं चाहते। तो मुमकिन है कि आने वाले दिनों में कोई इस तरह की खबर आए। जो ये करारदाद पास हुई है ये कोई मामूली बात नहीं है, इसके पीछे यकीनन एक होमवर्क मौजूद है और एक फ़ैसला बाहर का, अगर आप इस पे जाएं इसकी गहराई में तो कहीं ना कहीं फ़ैसले हो चुके हैं। सेनेट के अंदर चौदह टोटल सेनेटर बैठे हुए थे जब ये रेजोल्यूशन आई है और इसमें से दो पीपल्स पार्टी के थे और बारह का ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से था।
जी।
और जो पीपल्स पार्टी के दो थे उनमें से ये बताया जा रहा है कि एक ने उसको अपोज किया और दूसरे खामोश रहे। यूं जो बारह सेनेटर थे वो सारे के सारे मुस्लिम लीग नून के हामी थे और उन्होंने इसकी करारदाद के हक में अपना वोट दिया और ये आप कहना कह सकती हैं जी जो है कसरत राय से मंजूर कर ली गई। तो ये सारा जो मास्टर स्ट्रोक खेला गया है, इसका सबसे बड़ा स्टेक होल्डर P M L P M L N है, क्योंकि इस इलेक्शन से सबसे बड़ी अगर किसी को अपनी सियासत को धचका पहुंचता नज़र आ रहा है तो वो मुस्लिम लीग नून है। इवन जो वाकफ़ान हाल हैं, जो सियासी पंडित हैं, वो तो यहाँ तक वईद सुना रहे हैं कि लाहौर में जिसको कहने वाले दावा करते हैं कि हमारा गढ़ है नून लीग वाले, वहाँ से तीन सीटें इनको मिलती हुई नज़र आ रही हैं, ये वाकफ़ान हाल का कहना है। तो सो PMLN कभी नहीं चाहेगी कि इन हालात में इलेक्शन हो, बावजूद इसके कि कप्तान ज़िंदान में है और पूरा मैदान इनके पास है, उसके बावजूद चूँकि जो अवाम की नब्ज़ है वो ये बता रही है कि हालात इनके लिए साजगार नहीं है, इनके हक में नहीं है।
हाँ, इनके हक में भी नहीं है। ठीक हो गया, सही है। मुझे ये बताइए कि शेख रशीद, अख्तर मैंगल, एजाजुल हक, राजा बशारत और फिरदौस शमीम नकवी को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त कैसे मिल गई है?
मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा इसमें ये भी देखा जा रहा है कि खाली PTI का ये जो क्लेम है कि हमें आ, मैदान से बाहर धकेला जा रहा है, उस तासुर को ज़ायल करने के लिए कुछ इस तरह की नंबर गेम खेली गई है कि फ़लाँ फ़लाँ लोगों को भी आप वक्ती तौर पर उनको रिफ्यूज़ कर दें, लेकिन बाद में उनको आप इजाज़त दे दें।
हम्म। जी।
तो मैं समझता हूँ कि इस तरह के जो तजुर्बात हैं नहीं होने चाहिए।
जी।
हम एक ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नागुज़ीर है इस रियासत के लिए, और आप सबको जितने भी जो एक काबिल ज़िक्र सियासी जमातें हैं उनको आप यकसा माहौल दें, जो उनके उम्मीदवार हैं। इवन जो निशान की बात है, निशान मिलना चाहिए। निशान जो छीन लेना एक जमात से, उसके पीछे ज़ाहिर है बैड अटेंशन है, इससे जी।
मिलना चाहिए। साफ जाहिर होता है कि आप मतलब ज़बरदस्ती की आप
तो मैं समझता हूँ कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन के लिए नागुज़ीर है कि हर जमात को जो उसका एक इंतखाबी निशान है, जो आ, मैं समझता हूँ PTI का ये निशान को आज से तो नहीं है, बीस बाईस साल इस बात को हो गए हैं जब से ये जमात, हाँ।
बिल्कुल। अब छीनने का क्या बनता है वाकई।
तो बहरहाल हमारी उम्मीद है, हमारी दुआ है कि इलेक्शन अपने वक्त पर हों, फेयर प्ले हो, जी, सबको यकसां यकसां माहौल मिले, और ये जो तकसीम नज़र आ रही है और अदम बर्दाश्त नज़र आ रही है सियासत के अंदर, इसका बाब बंद होना चाहिए।
फेयर प्ले हो, लेवल प्लेइंग फील्ड हो, और हमें कोई बिल्कुल आपकी बात, हाँ जी। हाँ, वो तो वही बात हुई ना, क्लास में तीन बच्चे आप दो को निकाल दे, फिर जीता और हारा कौन, वो एक ही रह गया ना। It should be fair play.
एक ही रह गया जी।
हमें ये नहीं कि कौन सी सियासी जमात आ रही है या नहीं, इट्स ऑल अबाउट कि जो भी एक्स वाई जी सियासी जमातें हैं, फेयर प्ले हो, पता चले अवाम को, अवाम फिर आराम से तसल्ली से वोट डाले अपने और देखे कि अब बाकी कौन हुकूमत संभालने आ रहा है और बाकी वो डिजर्व भी करते हैं या नहीं। लेट्स सी. जब मैं बात करती हूँ।
Pakistan पीपल्स पार्टी के चेयरमैन Bilawal Bhutto Zardari की, तो उन्होंने जो तनकीद की है वो it seems to be very sarcastic and quite funny at the same time कि जब इनको दिल का दौरा पड़ता है या इनके प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं या इनको वैसे चक्कर आना शुरू हो जाते हैं तो लंदन भाग उठते हैं, जो कि somehow seems to be very you know I agree to this point. लेकिन फिर उन्होंने कहा कि हमने इनको कहा था कराची जाएं, दिल का अस्पताल है वहाँ पे, लेकिन जब मैं इक़्तिदार में आऊँगा तो मैं लाहौर में ही एक अस्पताल जदीद तरीन बना डालूंगा ताकि इनको इधर उधर ना जाना पड़े and they stick to their place. इस बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, Bilawal को पहले तो ये देखना चाहिए कि चंद माह कबल तक वो आपस में इत्तेहादी थे, ठीक है।
अभी यस यू आर राइट.
तो ये जो आ, हम इस सियासत को मुफाहमत की सियासत कहते हैं, मैं इसको मुनाफ़िक़त की सियासत कहता हूँ, और उस मुनाफ़िक़त की सियासत को ये मुफाहमत का आ, जो रंग देने की नाकाम कोशिश करते हैं।
हम्म
और ये भी कोई बईद नहीं है कि इनकी आपस में कोई मामला अंदरून खाना तय हो चुके हों या हो जाएं आने वाले दिनों में। और ये भी ऐन मुमकिन है कि इलेक्शन के बाद ये इनका फिर एक जॉइंट वेंचर शुरू हो। बहरहाल जो इस सारे मामले में जो मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ कि रायविंड के अंदर ये जो जलसा हुआ है, ये एक वहाँ से चौधरी अब्दुल गफूर हैं जो साबिक सूबाई वज़ीर जेल हैं, जो PMLN के बड़े कहना चाहिए मुतहर्रिक रहनुमा थे और मियाँ शरीफ के मुँह बोले बेटे हैं, बेटे थे कह सकती हैं, और मियाँ बरादरान के बड़ा वो बड़े मुकर्रब थे।
जी जी जी
उनका रायविंड के अंदर अलम बगावत बुलंद करना PMLN के ख़िलाफ़ और जंप करके पीपल्स पार्टी ज्वाइन करना, ये मामूली बात नहीं है। और इससे यकीनन ये जो जब एक ईंट सरकती है दीवार से तो कई और ईंटें भी कमज़ोर पड़ जाती हैं।
काफ़ी और लोगों ने भी ज्वाइन किए PPP.
जी, तो ये चौधरी अब्दुल गफूर वहाँ से रायविंड से मुकामी हैं और जब ये जाती उमरा डेवलप हो रहा था तो ये बड़े सारे अमल में बड़े पेश पेश थे, मियाँ शरीफ के बड़े करीब थे और इनके सूबाई वज़ीर थे। और Bilawal की ये बात मैं तो इसको सीरियस नहीं लेता, क्योंकि Bilawal की जो बातें हैं वो अभी इनमें संजीदगी का फुकदान है। आप ये इसको अब एक सियासी टॉन्ट कह सकती हैं, इससे इसके सिवा कुछ नहीं है। हाँ जी,
सार्केज्म। लेकिन Bilawal Bhutto Zardari ने अपनी हुकूमत को आ, मतलब क्या कहते हैं टू सीक ऑडियंस अटेंशन ताकि उन्हें वोट मिले, उन्होंने कुछ बातें की हैं कि 300 यूनिट फ्री होंगे बिजली के, हम कोशिश करेंगे बेनज़ीर सपोर्ट सिस्टम को ये हो, और क्या कहते हैं उससे कोई उन्होंने एक बनाया था कि कमाओ, मतलब बिजली राशन के लिए कुछ निकाली स्कीम्स, ये क्या है? डू यू रियली थिंक ये
ये तो इन्होंने मैं समझता हूँ कि कॉपी किया है। और ये जो ये मंशूर तो बेसिकली आईपीपी आईपीपी का ये मंशूर था जो पहले आया और काफ़ी दिन पहले हमने ये बात सुनी आईपीपी की तरफ से कि ये ये चीज़ें किसानों के हवाले से फिर 300 यूनिट फ्री होगा।
ये स्ट्रेटजीज निकाली छोटी छोटी? हाँ जी बिल्कुल, हाँ जी।
और जो पेट्रोल है वो जो मोटरसाइकिल सवार हैं उनको कम कीमत में, अपना निसफ कीमत में मिलेगा। तो बहरहाल ये चलें एक अच्छी बाज़गश्त है कि आईपीपी का जो मंशूर है वो उसकी उसकी जो उसकी बाज़गश्त है वो सिंध तक भी पहुंची है और उसको Bilawal ने इंडोर्स किया है।
किसी ने कॉपी की है। हम्म।
बहरहाल इसमें कोई शक नहीं है, इलेक्शन पाँच साल बाद होते हैं और इंतखाबी मंशूर भी पाँच साल बाद आते हैं और एटलीस्ट अवाम के लिए जो एक नवीद है, नवीद सईद, वो आनी चाहिए।
हम्म।
ये जमातें बदकिस्मती ये जो ख़ास तौर पे चार पाँच दहाइयों से बारी बारी इक़्तिदार में आ रही हैं, ये जमातें जब अपने मंशूर का ऐलान करती हैं तो बाद में फरामोश कर देती हैं और इनको फिर आवाम के मसाइल से कोई सरोकार नहीं रहता।
जी।
दुआ करनी चाहिए और आवाम को भी इस बार इस बात का पहरा देना चाहिए कि जो जमातें अपने मंशूर का ऐलान कर रही हैं, इक़्तिदार में आने के बाद या इंतखाबात के बाद किस हद तक वो अपने मंशूर पर इम्प्लीमेंट करती हैं। तो दूसरी बात यह है कि Bilawal ये और पीपल्स पार्टी की क़यादत अपना जो एक फ्यूचर प्लान है इस हवाले से भी वाज़ेह करे कि क्या आने वाले दिनों में फिर इनका PMLN के साथ कोई ज्वाइंट वेंचर हो सकता है या नहीं हो सकता। और दूसरी बात, आपने सिंध की जो महरूमी है, क्या आपने उनका मदावा कर दिया है? आप सिंध में तो बिला शिरकत गैर कई दहाइयों से आप राज कर रहे हैं, लेकिन जो वहाँ से मीडिया रिपोर्ट्स के वसातत से लोगों के हालात हमारे सामने आते हैं वो बड़े दगरगू हैं, बड़े मायूस कुन हैं, बड़े परेशान कुन हैं।
बिल्कुल, हाँ जी।
और आपने ये क्लेम किया है कि जी मैं लाहौर से जीतूंगा, तो मुझे लाहौर के अंदर पीपल्स पार्टी का वजूद कहीं नज़र नहीं आ रहा।
और पंजाब को हम इस तरह से करेंगे। हाँ, देखिए ना, सिंध को तो वो उस मुकाम तक नहीं पहुंचा सके जिनके वो दावे करते थे, और वो उनकी कब से हुकूमत चल रही है सिंध में। अगर सिंध में हमें चेंजेस नहीं नज़र आ रही, और फॉर एग्जांपल वो अब पंजाब की बात करते हैं कि मैं अगर पंजाब में आ जाता हूँ हुकूमत करने तो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, तो भाई किस बेसिस पे? आपको भी हुकूमत मिली हुई सिंध में, आपने वहाँ पे तो कोई चेंजेस नहीं दिखाई, तो how come you would renovate the system of Punjab? Anyways, जब हम बात करते हैं PTI की, PTI के इख्तलाफात, दोनों कॉन्फ्रेंसेस जो हुई हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस गौहर अली की और शेर अफजल मरवत की अलग अलग हुई हैं। अब शेर अफजल मरवत ने तो लगता ना ज़बरदस्ती और आ, क्या कहते हैं ना बात उन्होंने मानी और कर डाली गौहर अली की, तो इस पर आप क्या कहेंगे कि ये क्या चल रहा है?
मैं कहूँगा जी ये जो शेर अफजल नामी शख्स है, ये कप्तान का एक नादान दोस्त है। कप्तान ने पहले भी बड़े बुज़दार पाले हुए थे, ये एक और बुज़दार है। आपको दाना दुश्मन से ज़्यादा नादान दोस्त नुकसान पहुँचाते हैं। और मैं एज एक तालिब इल्म अर्ज़ करूँ, हमारी ये मिन हैसुल कौम बदकिस्मती है कि हमारी तरजीहात दुरुस्त नहीं है।
जी।
हम रियासत पर, हुकूमत पर तो बड़े इल्ज़ामात लगाते हैं, उंगलियाँ उठाते हैं, लेकिन मैं एज ए इनफरादी तौर पर जब मैं ऐसे किरदारों को प्रमोट करता हूँ जो कि गैर संजीदा हैं, आपके Pakistan के अंदर वो चाहत अली ख़ान नामी एक गवैया, आपका एक नासिर मदनी नामी टिकटॉकर, आप उसको मौलाना कह दें, ये शेर अफजल मरवत नामी शख्स जो एक ख़ास टिपिकल वर्ड से एकदम मशहूर हो गया। तो मैं आपके प्रोग्राम की वसातत से कहूँगा, चूँकि मैं लिखता हूँ और मेरा कंसर्न पाकिस्तानियत है, इस्लामियत है, तो अब ये जो बग़ैर मेहनत के जो आपको शोहरत मिलती है रातों रात, वो डिज़ास्टर है। मैं ये लिखता हूँ कि ऐसी शोहरत जो है,
उनकी लक हो सकती है, देखिए उनका किस्मत का सितारा हो सकता है कुछ ऐसा।
नहीं, ये देखिए उसका खमियाजा हम भुगतते हैं ना, खमियाजा हम भुगतते हैं एज ए पूरी society.
Yes, I think this is because of the community as well जो कि उनको चढ़ाती है ऊपर,
जी, सोशल मीडिया पे हमने चीज़ें मजाक में ले ली है ना, हमारी तरजीहात ठीक नहीं है। जब हम आप बहुत सारे ऐसे हमारे रियल हीरोज़ हैं जो मुतकाजी करते मुतकाजी हैं कि हम उनसे अपनी मोहब्बत का और अकीदत का इजहार करें, लेकिन हम इस तरह के जो शोबदाबाज हैं हम उस पर अपनी तवानाइयाँ शुगल में एक जस्ट फॉर फन में हम एक दूसरे को फॉरवर्ड करते हैं चीज़ें, उसको उस पर कमेंट करते हैं, तो ये फिर वो एक खाम खा की खुद साख्ता एक अजीब सी शख्सियात बनकर उभरती हैं।
डिजर्व करते हैं। हाँ जी,
हमें एज ए सोसाइटी ऐसे किरदारों की हौसला शिकनी करनी चाहिए जो आपके जो इस किस्म की सिंपैथी है या इस किस्म की आपकी लाइकी और डिसलाइकी है, जो उस पर ख़ुद संजीदगी नहीं होती, तो उससे उन लोगों को बड़ा फ़ायदा पहुंचता है माली तौर पर।
यू आर राइट, लेकिन I don't know about the other two characters क्योंकि अभी मैं उनको मिली नहीं, लेकिन I took Mister Chahat Fateh Ali Khan interview, so I just wonder कि if he is listening this तो वो वाकई नाराज़ हो जाएंगे SAMAA पॉडकास्ट से। एनीवेज, बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है, कसूर बेसिकली इन करेक्टर्स का भी नहीं है जिनको हम कहते हैं कि यार रातों रात they got a boom. It's all about the community, the, the people around, कि why are they actually promoting and giving them importance if they do not deserve. Anyways, when we talk about Chief Justice के recent uh, remarks ताहियात नाअहली के ऊपर, तो उन्होंने अब कहा है कि ये जो ताहियात नाअहली है इस्लाम इसके ख़िलाफ़ है।
जी।
अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 62(1)(f के तहत आप इंसान को बुरा कह सकते हैं, लेकिन खुदा ने तौबा के रास्ते बंद नहीं किए, और अगर खुदा ने नहीं किए तो अदालत कैसे कर सकती है। और दूसरी जानब फिर हम आमरों की बात करते हैं कि आमरों ने सादिक अमीन की जो शर्त रखी है वो अपने लिए उन्होंने क्यों नहीं डाली।
देखिए जी, पहली बात यह है कि यहाँ मैं एज ए तालिब इल्म बात करूँगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कोई शक नहीं है मग़फ़िरत के, तौबा के दरवाज़े खोले हुए हैं, लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है कि इंसाफ करो, बेलाग इंसाफ करो।
यकीनन जी, हम्म
और ये भी हदीस का मफ़हूम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमसे पहले कौमें इस बुनियाद पर तबाह हो गईं कि वो ताकतवर और कमज़ोर के साथ अलग ट्रीट करते थे।
जी,
तो अगर हम इस बात को ले लें जो उनकी अपनी गुफ्तगू का मफहूम है चीफ जस्टिस की गुफ्तगू का, कि जो इलेक्टेड पार्लियामेंट है वो बेहतर फैसले करती है। तो जब एक चीफ जस्टिस, सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस एक शख्स को ताहयात नाअहल करार दे चुका है, तो मैं समझता हूँ ये बहस जानी चाहिए फिर पार्लियामेंट के अंदर, वो इसका सोल्यूशन निकाले, एक करारदाद आए या कम से कम सेनेट में तरमीम, अपना आइन में तरमीम हो और उसमें ये कौम की रहनुमाई हो। एक चीफ जस्टिस नाअहल करता है और दूसरा चीफ जस्टिस जब इस पर सवाल उठाता है, तो मैं एज ए तालिब इल्म इस पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता हूँ कि वो भी चीफ जस्टिस था, अब दो चीफ जस्टिस हैं, फिर एक गलत होगा एक सही होगा। तो अब ये मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट की अपनी जो एक प्रेस्टीज है, अपनी जो उसका उसकी नामूस है, उसका तकद्दुस है, वो ये तकाजा करता है कि ये मामला आप पार्लियामेंट पर छोड़ दें, आने वाली पार्लियामेंट तय करे कि आया जो अब देखें ना, इसमें एक शख्स एक शख्स दूसरे इंसान का कत्ल करता है तो आप उसको उम्र कैद की सज़ा सुनाते हैं। अच्छा, अमूमी हमारे यहाँ प्रैक्टिस यही थी कि चौदह साल, बारह साल, सोलह साल बाद वो लोग उम्र कैद वाले रहा हो जाते थे, इसमें माफ़ियाँ तलाफ़ियाँ शामिल हो जाती थीं। अब एक इससे पहले इनसे पहले खोसा साहब आए चीफ जस्टिस, तो उन्होंने एक नई इस्तिलाह मुतारफ़ कराई कि उम्र कैद का मतलब है उम्र कैद, कि वो तमाम उम्र ज़िंदान में रहेगा, वहीं उसकी मतलब मौत ही उसको वहाँ से आज़ादी दिलाएगी। तो इस तरह बहुत सारे ऐसे इबहाम हैं, बहुत सारी कन्फ्यूजन है, जो मैं समझता हूँ कि पार्लियामेंट के फोरम पर बेहतर इसकी डिबेट हो सकती है। आप उसमें उलमा से भी रहनुमाई लें। अगर हम तोबा के दरवाजे पर आ जाएँ, तोबा के ऑप्शन पे आ जाएँ, तो फिर जो हमारी जो सारी जेलें हैं वो एक सवालिया निशान है कि हो सकता है ये जो कातिल बैठे हैं और डाकू बैठे हैं जेलों के अंदर, उन्होंने तोबा कर ली हो, तो फिर तो आप सबको एक ये राइट दे दें कि भाई तोबा ताइब हो गए हैं तो सारे अपने अपने घरों को जाएं। तो मैं समझता हूँ कि इंसाफ जो है उसका रास्ता मुतय्यन है। सबसे बड़ी जो हमारे पास अल्लाह ताला की किताब है कुरान मजीद फुरकान हमीद, उसमें हर जो है मौजू पर रहनुमाई मौजूद है। मैंने पहले भी प्रोग्राम में अर्ज़ किया था कि वासिफ अली वासिफ साहब का कौल है, मैं फिर कोट करूँगा कि बादशाह का जुर्म जुर्मों का बादशाह है। तो जब एक चोर, आम चोर चोरी करे और बात है, लेकिन जिस शख्स को आपने चौकीदार बना के वहाँ तैनात किया है वही चोरी शुरू कर दे, तो फिर उस आम चोर में और चौकीदार की चोरी में बहुत फ़र्क है। एक आलम और एक जाहिल के गुनाह में जिस तरह फ़र्क है, इस तरह एक आम आदमी के गुनाह में और एक मुंतखब वज़ीर आज़म के गुनाह में बहुत फ़र्क है। और मुंतखब वज़ीर आज़म को फिर सज़ा भी उसी हिसाब से मिलनी चाहिए कि इसने हलफ लिया था कि मैं सारी पासदारी करूँगा, मैं बदउनवानी नहीं करूँगा, जो भी वट एवर इसका एक सियाक सबाक होता है हलफ का।
जी।
जब एक ऐसा शख्स मुंतखब जिसको कौम ने बड़ी उम्मीदों के साथ मैंडेट दिया होता है, जब वो कोई बदउनवानी करता है, कोई चीज़ छुपाता है और किसी सच्चाई को छुपाता है या अपने बारे में जो जो चीज़ें बतानी थी वो नहीं बताता, तो मैं समझता हूँ कि उसकी सज़ा फिर आम जो है एक आम फ़र्द, उसकी सज़ा में उसकी सज़ा में बहुत फ़र्क होना चाहिए।
नहीं, आपने बिल्कुल ठीक बात की। देखिए, फिर ये तो बाकी क्राइम्स जो हैं उनको बढ़ावा देने वाली बात हुई। ठीक है, तौबा के रास्ते खुदा ने नहीं बंद किए, लेकिन जहाँ पे आपको लगता है कि मार्जिन नहीं है वहाँ पे तो I think there should be some certain rules, उसके मुताबिक चलना चाहिए क्योंकि पूरी दुनिया देख रही है। फिर कानून क्यों बने हुए हैं?
देखिए, इस्लाम इस्लाम कहता है कि आंख के बदले आंख और जान के बदले जान, ठीक है ना।
आई फॉर आई and eye to eye, बिल्कुल
तो ये तोबा का दरवाज़ा, वो तोबा का दरवाज़ा वो है जो आपने गुनाह किया जिसका शायद अल्लाह शाहिद है, ठीक है, आप उसकी तोबा करें जी।
ठीक है, हम ये नहीं कहते कि आप कत्ल के बदले कत्ल ही कर दें। हाँ जी, हम्म, कबीरा सगीरा सुगरा कुछ ये है ना, there are two levels हैं,
लेकिन एक जो एक जुर्म है, जुर्म में और गुनाह में एक बारीक सा फ़र्क है जी जी।
there is there हाँ fine difference. Thank you, uh, Mr. Mohammad Nasir Iqbal, um, for telling us and uh, giving us um, special insights and putting light on those important topics and issues that were actually supposed to be discussed today. Obviously, we're talking about according to the facts and figures and assumptions. हमारी कोशिश है कि लेवल प्लेइंग फील्ड हो। अगर तो इस वक्त इलेक्शन 2024 में हो रहे हैं फेब में, आठ फरवरी, आठ फरवरी को, एट फेब।
मैं एक लफ्ज़, एक लाइन ज़रूर कहूँगा कि इस्लाम सबसे बड़ा दाई है सज़ा और जज़ा का।
जी जी प्लीज़ जी।
इस्लाम सबसे बड़ा दाई है सज़ा और जज़ा दोनों का। बहुत शुक्रिया।
हम्म, बिल्कुल, नो प्रॉब्लम। देखिए, बिल्कुल आपने ठीक बात की है और हम इस चीज़ को लेके काफ़ी अफसुर्दा हैं कि चल क्या रहा है। देखिए, जब कानून आ रहा है तो वो कानून के मुताबिक ही कानून लेकर चले। अब फिर अगर तौबा के इस तरह की बातें ले आए और फिर उसको इस चीज़ के साथ करें तो आप सिंपली कह दें कि if you want to give relief to the other person तो आप वैसे ही दे देना। You why are you quoting such things? Anyways, Uh, we will definitely catch up with you guys again in the next episode because there's a lot more to discuss and there's a lot going on nowadays around us because the political conditions of Pakistan is just, you know, um, extremely inclined towards uh, the red line, whereas we are just trying and hoping for the best for the coming elections. And let's see कि जो आने वाले elections है वो वक्त पर हैं या नहीं, क्योंकि अभी जो रिसेंटली सेनेट में दिलावर खान की करारदाद मंजूर हुई है कसरत राय की जानिब से इलेक्शन मुलतवी करवाने की, वो तो हम सबके सामने ही है, लेकिन देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन उसके लिए you guys need to stay tuned and do not forget to share, like and subscribe our SAMAA podcast as always. Bushra Khan's leaving till to date and yes, catching up with you guys in a couple of minutes. Bye bye.